दोस्तों अपन आ गए हैं डेस्कटॉप स्क्रीन पर। मैं आज आपको बहुत ही कमाल की एक एरर के सॉल्यूशन लेकर आया हूँ। दोस्तों क्या होता है कि कई बार आप ये गूगल क्रोम जो देख रहे हैं आप, इसको आप ओपन करने जाते हैं, डबल टैप करते हैं तो ये ओपन नहीं होता है। और दोस्तों आप लोग बहुत ज़्यादा ट्राई कर लेते हैं और ट्राई करने के बाद आ, मतलब आपका क्रोम ओपन नहीं होता है कैसे भी। तो आपको मैं एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा एक तरीका बताने वाला हूँ। सिंपल तो आप बोल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। सिंपल आप यहाँ पर क्या करना है कि क्रोम की जो बैकग्राउंड सर्विस रहती है उनको आपको बंद करना है। तो दोस्तों ये सॉल्यूशन मैं आज आपको बताने वाला हूँ। उस बैकग्राउंड सर्विस को अगर आप बंद कर देंगे तो आपका गूगल क्रोम जो है वो रीओपन हो जाएगा, ठीक है। जो ओपन होता है, जैसे कि मैं बता दूं आपको, आप अगर लॉगिन होंगे या आप साइन अप कर रखे हैं गूगल क्रोम में लॉगिन कर रखा है आपने, तो वो वहाँ से हटा देगा। ये चीज़ याद रखना आप, ठीक है। तो वो एक फ्रेश मतलब बिल्कुल फ्रेश पेज ओपन करेगा आपके सामने और फिर वो ओपन होकर आएगा। तो दोस्तों इस चीज़ का सॉल्यूशन मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, चैनल भी नहीं हो चैनल को SUBSCRIBE करना। दोस्तों एक साथ ही साथ एक चीज़ और बता दूँ आपको, अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं मोस्टली जितने भी यूजर्स हैं जो टेक्निकल इश्यूज़ रहता है उनको वेबसाइट से रिलेटेड, क्रोम से रिलेटेड या जो भी कोई एरर रहती है उनके पास, मैं वहाँ पर सॉर्ट आउट करता रहता हूँ। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए और आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और स्क्रीन पे भी आपको दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या करना है। सबसे पहले अगर आप तो दोस्तों अब अपन को यहाँ पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है एक बहुत ही सिंपल वे में। यहाँ पर लिखना है आपको टास्क मैनेजर और इस यहाँ पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। दोस्तों मैं बता दूं आपको, ये टास्क मैनेजर वो चीज़ है जो कि आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप में जो भी प्रोग्राम रन हो रहा है बैकग्राउंड में या आपने रन कर रखा है, वो चीज़ यहाँ पर शो करता है। इसको ये ग्राफ के वे में समझाता है कि आपकी ये सी पी यू में कितनी ले रहा है, मेमोरी कितनी ले रहा है, डिस्क कितनी ले रहा है, नेटवर्क कितनी ले रहा है, मतलब सारा परसेंटेज में यहाँ पर आपको शो करता है। तो दोस्तों इसी तरह से अभी आप देखिए मेरे यहाँ पर गूगल क्रोम नहीं आ रहा है। तो दोस्तों मैं एक चीज़ और आपको क्लियर कर दूँ कि जो गूगल क्रोम की प्रॉब्लम मैं आप आप लोगों के लिए सामने लेके आया हूँ, ये मेरे साथ अभी हो रही थी और इसका सॉल्यूशन मैंने निकाला है आप लोगों के लिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आप इस पर क्लिक करेंगे, डबल टैप करके ओपन करेंगे गूगल क्रोम को, तो ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप दोस्तों देखेंगे यहाँ पर टास्क मैनेजर के अंदर कि यहाँ पर आपको गूगल क्रोम दिखने लगेगा, जो कि अभी आपको दिख नहीं रहा था। तो दोस्तों अगर आपका Google Chrome Open नहीं होता है, जैसे अभी मेरा होने होने लगा है, पहले नहीं हो रहा था, तो अगर आपका भी ओपन नहीं होता है तो क्या करना है, सबसे पहले आपको टास्क मैनेजर ओपन करना है और यहाँ पर वो आपको गूगल क्रोम दिखेगा, चलता हुआ दिखेगा बैकग्राउंड में, और ओपन नहीं होगा लेकिन आपको यहाँ पर दिखने वाला है। तो आपको जैसे ही दिखे यहाँ पर आपको जाना है, सेलेक्ट करना है इसको, राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर लिखा आएगा एंड टास्क, और एंड टास्क पे आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप एंड टास्क क्लिक करेंगे ये यहाँ से चला जाएगा और ऑटोमेटिकली सब कुछ बंद कर देगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं वापस से, अभी अपन गूगल क्रोम को ओपन किया था, देख लीजिए यहाँ से हट गया है। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर दूं, एंड टास्क अपन जैसे ही करते हैं तो यहाँ पर जो भी साइन इन वगैरह जो भी रहता है, आपने लॉगिन कर रखा है गूगल क्रोम में, तो वो सारी चीज़ें यहाँ से हट जाती हैं। तो दोस्तों देख लीजिए अब एक फ्रेश पेज की तरह से यहाँ पर आया है अपने सामने।
तो दोस्तों ये सारी चीज़ें हैं जो कि गूगल क्रोम के रिलेटेड मैंने आपको बता दी है कि ये अगर ये इशू आपके साथ आ रहा है तो आपको सिंपली टास्क मैनेजर को ओपन करना है। और टास्क मैनेजर ओपन करने की जो शॉर्टकट ट्रिक है वो मैं आपको बता दूं, कंट्रोल शिफ्ट और ई एस सी लिखा रहता है राइट साइड, राइट साइड लिखा रहता है कॉर्नर में, देखिए सॉरी लेफ्ट साइड लिखा रहता है कॉर्नर में ई एस सी, तो control plus shift plus E S C आप जैसे दबाएंगे तो टास्क मैनेजर यहाँ पर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर जाकर आपको सिलेक्ट करना है और राइट क्लिक करके इसको एंड टास्क कर देना है और कम्प्लीटली आपका यहाँ पर रनिंग हो जाएगा गूगल क्रोम। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो चैनल को SUBSCRIBE करना। थैंक यू दोस्तों।